Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बीएड के छात्रों के लिए अच्छी खबर है, खुशखबरी निकल कर आई है। आप देख सकते हैं बिल्कुल ऑफिशियल ये डेटा जारी किया गया है और यहाँ पर दोस्तों लोक सेवा आयोग की तरफ से जवाब मिला है, छात्रों के आरटीआई का जवाब यहाँ पर आया है। और छात्रों ने ये पूछा था कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग खंड शिक्षा अधिकारी का विज्ञापन कब तक जारी करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को आगामी खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती हेतु शासन विभाग से अधियाचन प्राप्त हुए हैं। तो BEO यानी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर का अधियाचन यूपीपीएससी को प्राप्त है और अधियाचन में प्राप्त विसंगतियों के संबंध में शासन विभाग से पत्राचार किया जा रहा है। विसंगतियों के निराकरण के बाद विज्ञापन यथा समय आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। और पूछा गया कि आखिर कितने पद हैं, कितने पदों का अधियाचन मिला हुआ है, तो रिक्तियों का विवरण पदवार श्रेणीवार तैयार न होने के कारण वांछित सूचना अभी दे नहीं है। तो फिलहाल ये नहीं बताया गया कि कुल कितने इसमें पद हैं, लेकिन अधियाचन प्राप्त है और अधियाचन में कुछ यहाँ पर विसंगतियाँ थी जिसे दूर किया जा रहा है। जैसे ही यह हल हो जाता है तो फिर एक खंड शिक्षा अधिकारी की भर्ती यूपीपीएससी से देखने को मिल जाएगी। काफ़ी समय से इस भर्ती का इंतज़ार उत्तर प्रदेश के छात्र कर रहे हैं और इसकी योग्यता ग्रेजुएशन प्लस बीएड होता है। अब आपका ग्रेजुएशन में कोई भी सब्जेक्ट हो कोई मतलब नहीं रहता है, बस आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और आपका बीएड होना चाहिए तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं। तो बीएड के छात्रों के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि इस समय बीएड के छात्र काफ़ी परेशान हैं। बीटीसी वर्सेस बीएड का जो ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का वो आ गया और बीएड प्राथमिक से बाहर हो गया और सब आपस में उलझे हुए हैं। वहीं पर कहीं बीएड अपने मामले को ट्विटर पर ट्रेंड करा रहे हैं तो बीटीसी वाले भी उसमें अपना ट्विटर पर लगे हुए हैं। कोई खुशी मना रहा है, कोई डिप्रेशन में है। तो आपस में दोस्तों लड़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप अपनी मांग को ज़रूर शासन तक पहुंचाइए, लेकिन आपस में लड़ने से कुछ भी हासिल नहीं होगा, आपका समय व्यर्थ होगा। जो आपके पास मौके हैं उसका फ़ायदा उठाइए। आप TGT PGT में एलिजिबल हैं, बीएड वाले की मैं बात कर रहा हूँ। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के संबंध में गुड न्यूज़ निकल कर आई है और बिल्कुल ऑफिशियल आप देख सकते हैं ये पत्र है, जल्द ही इसका विज्ञापन देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप जहां पर भी एलिजिबल हैं कोशिश करें। इसी के साथ बीएड के छात्रों के लिए एक और अच्छी खबर ये है कि बिहार की जो बीपीएससी का EXAM है पीआरटी का, वो EXAM तय समय पर होने जा रहा है और इसमें बीएड के छात्र भी परीक्षा दे सकते हैं। फिलहाल की कंडीशन में आप देख सकते हैं अतुल प्रसाद जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा है कि एज ऑफ now वर्तमान समय में भर्ती पर कोई रोक नहीं है और ऐसा कोई भविष्य में प्लान भी नहीं है। तो EXAM आपका तय समय पर होगा और अभी सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया है उसका प्रभाव बीपीएससी पर कोई भी नहीं पड़ रहा है। बीपीएससी ने कहा है कि जब एनसीटी की तरफ से कुछ आएगा तब हम इस पर विचार करेंगे, शिक्षा विभाग उस पर विचार करेगा, लेकिन फिलहाल तो बीएड वाले छात्र बीपीएससी का EXAM दे सकते हैं। आगे क्या होगा वो आगे की बातें हैं, लेकिन फिलहाल EXAM से रोका नहीं गया है। तो ये रहा दोस्तों आप लोगों के लिए कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहे। Thanks for watching.